तो नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक नई एक्साइटिंग वीडियो में। आज की वीडियो में अनबॉक्सिंग करने वाले हैं cosmic byte के hyperion gaming mouse की। तो guys let's start the video. तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं ये हमारे पास आ गया है बॉक्स। चलिए जल्दी से इसको ओपन करते हैं। यहाँ पे आप पहले देख सकते हैं ऊपर की तरफ लिखा हुआ है Hyperion gaming mouse, 10 metre wireless range दिया हुआ है, आरजीबी लाइटिंग इफेक्ट्स के साथ आता है। साइड में देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है। साइड में लिखा हुआ है wireless 2.4G dual connection mouse, मतलब इसको जो है आप वायर वायर्ड भी यूज़ कर सकते हैं और साथ ही साथ वायरलेस भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। पीछे देख लेते हैं लिखा हुआ है professional wireless transmission technology with 2.4G nano receiver with 1000 hertz report rate, achieving wireless transmission as fast as wired connection, wireless 2.4G and dual connection mouse, high precision 10,000 DPI optical sensor. इसमें हमें एक पिक्सार्ट का सेंसर देखने को मिलता है जिसका यहाँ पे लिखा हुआ है P M W three three two five optical gaming sensor, जो कि एक पिक्सार्ट सेंसर है। इसमें हमें 10,000 DPI तक देखने को मिलता है मैक्सिमम। उसके बाद आपको इसमें जो है एक cosmic byte का सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना है, उसके बारे में भी आपको बताने वाला हूँ वीडियो में। तो गाइस इसमें यहाँ पे लिखा है वायरलेस रेंज 10 मीटर, बैटरी इसमें जो आती है इनबिल्ड वो 600 एम एच की आती है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है। साथ ही साथ यहाँ पे लिखा हुआ है surface matte UV, default DPI यहाँ पे 400 से स्टार्ट होता है, 400, 800, 1600, 3200, उसके बाद आता है 5000, उसके बाद डायरेक्ट आप जा सकते हैं 10,000 तक। तो गाइस ऐसे जो है डिफ़ॉल्ट DPI आप जो है चेंज कर सकते हैं। आगे बात करूं अगर पोलिंग रेट की, तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं 125 से लेके 1000 हर्ट्ज तक आप जो है पोलिंग रेट चेंज कर सकते हैं। यूएसबी इंटरफेस आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, सी टाइप पोर्ट हमें यहाँ पे mouse में देखने को मिलता है, वो भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ। प्रोडक्ट का साइज आप यहाँ पे देख सकते हैं और इसका आप वेट देख सकते हैं 96 ग्राम्स। एक wireless gaming mouse की 96 ग्राम वेट होना, वो भी 1600 रुपये के अंदर, ये एक काफ़ी बड़ी बात है। कुछ लोग यहाँ पे जो है काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट mouse ढूंढते हैं गेमिंग के लिए, जो कि वायर भी हो और साथ में वायर वायरलेस भी हो। तो गाइज ये जो है एक काफ़ी बढ़िया ऑप्शन हो सकता है सोलह सौ रुपये में। चलिए जल्दी से इसको अनबॉक्स करते हैं। ऊपर की तरफ एक सील दिया हुआ है, इसको कट कर लेते हैं। नीचे की तरफ भी सील दिया हुआ है, इसको भी जल्दी से कट कर लेते हैं। तो गाइस बॉक्स को ओपन करते हैं यहाँ पे। तो बॉक्स को ओपन करते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं सबसे पहले हमें देखने को मिलता है वायर, जो कि है नॉर्मल यूएसबी से यूएसबी टाइप सी केबल वाला वायर, जो कि हम कनेक्ट करके यूज कर सकते हैं इस mouse को। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो वायर है वो काफी बड़ा वायर देखने को मिलता है और काफी अच्छी क्वालिटी का मिल रहा है। एक बार आपको मैं जल्दी से खोल के दिखा देता हूँ वायर भी।
तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं ये अपना वायर है जो कि काफ़ी बड़ा है। यहाँ पे ये देखिए क्वालिटी काफ़ी अच्छी लग रही है सोलह सौ रुपये के अकॉर्डिंग। ये है mouse, उसके साथ आपको देखने को मिलता है इसका ब्लूटूथ रिसीवर। तो गाइज़ ये सब चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं बॉक्स के अंदर। इसमें हमें कोई भी डॉक्यूमेंटेशंस देखने को नहीं मिलती हैं। तो गाइज़ जैसे कि आप देख सकते हैं ये है mouse, काफ़ी ऑर्गोनॉमिक डिज़ाइन के साथ आता है। सबसे पहले हम इसमें बटन्स काउंट कर लेते हैं कितने हैं। यहाँ पे आपको दो बटन्स देखने को मिल रहे हैं और सामने की तरफ अपना लेफ्ट राइट क्लिक है। साथ में यहाँ पे आप डीपीआई चेंज वाला बटन देख सकते हैं और साथ ही साथ यहाँ पे आप स्क्रोल व्हील में भी आपको एक बटन देखने को मिल जाता है। तो गाइज़ यहाँ पे चार और यहाँ पे चार बटन देखने को मिलते हैं, चार और पाँच, और यहाँ पे स्क्रोल व्हील के अंदर और एक बटन। तो और ओवर यहाँ पे जो है आपको छह बटन्स देखने को मिल जाते हैं। तो गाइज़ ये आपने देख ली अनबॉक्सिंग। यहाँ पे अनबॉक्सिंग काफ़ी सिंपल था, कुछ ज़्यादा नहीं है बॉक्स में। चलिए जल्दी से इस mouse को अपने लैपटॉप के साथ कनेक्ट करते हैं और आपको मैं बताता हूँ इसमें कैसे परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। तो गाइज़ इसको जो है मैंने अभी यूज़ किया 15 मिनट्स के लिए, काफ़ी बढ़िया लगा है mouse. सबसे पहले मैं इस mouse के अर्गोनॉमिक्स के बारे में बात करना चाहूँगा। काफ़ी बढ़िया अर्गोनॉमिक्स है इस mouse का। अगर मैं बात करूँ यार इसको हैंडल करने की मेरे हाथ में, तो गाइस काफ़ी अच्छे तरीके से हैंडल होता है। अगर आपके हाथ थोड़े से छोटे हैं तो गाइस आपके हाथों में भी काफ़ी अच्छे तरीके से हैंडल होगा, आपके पाम्स में काफ़ी अच्छे तरीके से बैठने वाला है ये mouse. तो गाइस काफ़ी अच्छा मुझे यहाँ पे काफ़ी अच्छा ग्रिप में मिल रहा है। साथ ही साथ जो है आपको यहाँ पे तीन मोड्स देखने को मिलते हैं नीचे की तरफ, जिसको आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे इसको आप वायरलेस भी यूज़ कर सकते हैं। अभी मैं इसे फ़िलहाल जो है वायरलेसली यूज़ कर रहा हूँ, काफ़ी बढ़िया फील दे रहा है यहाँ पे और लेटेंसी काफ़ी ज़्यादा कम है, बहुत ही ज़्यादा कम है। इतना ज़्यादा कम है कि मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं कोई वायर्ड mouse यूज़ कर रहा हूँ और काफ़ी बढ़िया यहाँ पे मुझे लग रहा है फ़िलहाल के लिए वायरलेस कनेक्शन इसका। और मैं अगर इसके क्लिक की बात करूँ तो गाइस यहाँ पे आपको एक बार मैं क्लिकिंग साउंड सुना देता हूँ इसका। तो गाइज़ ये जो आपने सुने सारे बटन्स को मैंने आपको क्लिक करके बताया, काफ़ी अच्छे क्लिकी बटन्स दिए गए हैं इसमें। सबसे अच्छा मुझे लगा है इसके लेफ्ट राइट बटन्स काफ़ी ज़्यादा स्मूथ बटन्स हैं। साथ ही साथ इसमें जो स्क्रॉल व्हील में बटन देखने को मिलता है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा क्लिक यहाँ पे हमें देता है। स्क्रॉल व्हील भी काफ़ी बढ़िया और काफ़ी ज़्यादा स्मूथ लगा है मुझे। अगर मैं बात करूँ यार इसके आरजीबी लाइटिंग की, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे तरफ आपको नीचे की तरफ एक आपको एक आरजीबी लाइट देखने को मिलता है, जिसको आप कस्टमाइज कर सकते हैं cosmic byte के सॉफ्टवेयर से। उसके भी बारे में मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे एक लाइट आपको देखने को मिलता है आरजीबी, व्हील के अंदर भी आपको एक आरजीबी लाइट देखने को मिल जाता है। तो गाइस चलिए आगे हम बढ़ते हैं Cosmic Byte के सॉफ्टवेयर के अंदर।
तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है hyperion gaming mouse का यहाँ पे जो सॉफ्टवेयर आपको देखने को मिलेगा। इस सॉफ्टवेयर का आपको मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। ये Cosmic Byte का खुद का ही इनका जो सॉफ्टवेयर है वही है यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो गाइस इनको जल्दी से ओपन कर लेते हैं। ये आप अभी साइड में mouse भी देख पा रहे हैं। mouse के साथ साथ अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे लाइटिंग मोड दिया हुआ है ऊपर, फिर आपका डीपीआई ऑप्शन दिया हुआ है, पैरामीटर्स दिया हुआ है, मैक्रो दिया हुआ है। एक एक ऑप्शन को हम अच्छे से देखने वाले हैं। लाइटिंग के अंदर आप जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे एक एक बटन को आप जो यहाँ पे पहले तो कस्टमाइज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक एक बटन को कस्टमाइज़ आप कर सकते हैं। साथ ही साथ जो है आप यहाँ पे कुछ प्रोफाइल्स बना सकते हैं अपने हिसाब से। यहाँ पे पहले से कुछ प्रोफाइल्स बने हुए हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं पहले प्रोफाइल पे यहाँ पे यूएसबी पोलिंग रेट आप देख सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे सैम्पलिंग रेट भी आप यहाँ पे नीचे देख सकते हैं। कलरफुल स्ट्रीम यहाँ पे आप आरजीबी भी प्रोफाइल के हिसाब से चेंज हो रहा है। अपना खुद का प्रोफाइल भी आप यहाँ पे बना सकते हैं। लाइटिंग अगर आपको चेंज करना है तो गाइस यहाँ से आप लाइटिंग चेंज कर सकते हैं। जैसे अभी है कलरफुल स्ट्रीम, जैसे आप देख सकते हैं अभी mouse में आप जो है कलरफुल स्ट्रीम देख पा रहे हैं। वहीं पर अगर मैं बात करूँ, अगर मैं चेंज करता हूँ इसका लाइटिंग, तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं अभी लाइट चेंज हो गया है, स्टेडी मोड पे आ चुका है। अभी आप जो है कोई भी मैनुअली कोई भी कलर सिलेक्ट कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पे जो मैंने अभी ब्लू सिलेक्ट किया, फिर अभी आप ऑरेंज कर सकते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं ये मैंने किया यहाँ पे ब्लू। ओके, तो गाइज़ इतने सारे कलर्स आप जो है यहाँ पे व्हील पे ही चेंज कर कर देख सकते हैं। तो गाइज़ आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे आपको इतने सारे ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। ब्रीदिंग वाला ऑप्शन है, यहाँ पे आप कलर चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं ब्रीदिंग ऑप्शन पे आपको इतने सारे कलर्स देखने को मिल जाते हैं। साथ ही साथ जो है कलरफुल टेल देखने को मिलता है, नियॉन कलर्स है जो कि हमें यहाँ पे डिफ़ॉल्ट मिलता है नियॉन ऑप्शन। साथ ही साथ जो है यहाँ पे कलरफुल स्टेडी आपने देखा, फ्लिकर देख सकते हैं आप यहाँ पे। फ्लिकर के बाद को आपका मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ स्टार ट्विंकल। स्टार ट्विंकल में आप देख सकते हैं यहाँ पे दो कलर कॉम्बिनेशन आप यहाँ पे बना सकते हैं, या फिर आप जो है यहाँ पे फास्ट और स्लो कर सकते हैं इस इफेक्ट को। वेव इफेक्ट यहाँ पे काफ़ी बढ़िया लगता है देखने में, जैसे कि आप देख सकते हैं इसका भी आप जो है स्पीड कम ज़्यादा कर सकते हैं। इतने सारे जो आपको यहाँ पे ऑप्शंस देखने को मिलते हैं। साथ ही साथ आप यहाँ पे जो है डीपीआई वगैरह जो है अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे डीपीआई लिखा हुआ है, यहाँ पे आप जो है अपने आप चेंज कर सकते हैं डीपीआई वगैरह। यहाँ से भी आप जो है आरजीबी वगैरह कंट्रोल कर सकते हैं। डीपीआई को अपने हिसाब से एक एक स्टेप आप कम बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो है ये जो जगह दिया हुआ है यहाँ पे आप जो है डीपीआई सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं जो है फ़िलहाल अभी 1600 का डीपीआई यूज़ कर रहा हूँ। यहाँ से आप डीपीआई चेंज कर सकते हैं। साथ ही साथ जो है आपका ये जो मिडल वाला बटन है 4 नंबर, यहाँ पे इस बटन को आप टैप करके जो है डीपीआई चेंज कर सकते हैं विदाउट ये सॉफ्टवेयर। साथ ही साथ अगर मैं बात करूँ पैरामीटर्स की, तो गाइस यहाँ पे पैरामीटर्स में आप mouse सेंस mouse का सेंसिटिविटी इंप्रूव कर सकते हैं, डबल क्लिक का जो है स्पीड चेंज कर सकते हैं, स्क्रोलिंग स्पीड आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर मैं बात करूँ मैक्रोज की, तो गाइस इसमें जो आपको मैक्रो कीज़ देखने को मिलते हैं, जो दो आपको मैक्रो कीज़ देखने को मिल रहे हैं, उसको आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। इसको कस्टमाइज़ करने के साथ साथ जो है आप यहाँ पे स्क्रॉल व्हील के अंदर जो आपको बटन देखने को मिलता है उसको भी आप यहाँ पे कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो गाइज़ इतना कुछ था सॉफ्टवेयर के अंदर। सॉफ्टवेयर काफ़ी बढ़िया लगा है मुझे। हालांकि दोस्तों छोटे छोटे बग्स हैं वो जो है नॉर्मल है हर mouse के सॉफ्टवेयर में। अच्छा खासा सॉफ्टवेयर हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। ओवरऑल एक काफ़ी बढ़िया पैकेज है यहाँ पे ये mouse.
ओके तो गाइज इस mouse को जो है मैंने अभी वायर्ड भी यूज़ करके देखा है, काफ़ी बढ़िया mouse है। यहाँ पे जो केबल आपको देखने को मिलता है काफ़ी बढ़िया लेंथ का आपको देखने को मिल रहा है, 1.5 मीटर का आपको यहाँ पे केबल दिया गया है, यूएसबी टाइप सी पोर्ट है। तो गाइज काफ़ी अच्छा यहाँ पे आपको जो है मिलेगा। अगर ये केबल ख़राब भी हो जाता है तो काफ़ी ईजीली आपको मिल जाएगा क्योंकि यूएसबी टाइप सी केबल है। साथ ही साथ अगर मैं बात करूँ यार इसके बिल्ड क्वालिटी की, तो गाइस बिल्ड क्वालिटी आपने क्लिक की आवाज़ सुन ली, काफ़ी बढ़िया क्लिक्स आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। सबसे अच्छी चीज़ मुझे यहाँ पे इसकी ये लगती है कि ये जो प्लास्टिक यूज़ किया गया है ये मैट प्लास्टिक है, काफ़ी बढ़िया फील देता है हाथ में, काफ़ी ज़्यादा स्मूथ फील होता है यहाँ पे। साथ ही साथ जो रबर दिया गया है अपने स्क्रॉल व्हील के ऊपर वो भी काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है। नीचे की तरफ आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको चारों तरफ पैडिंग देखने को मिलती है जो कि काफ़ी बढ़िया यहाँ पे फील देता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं Pixart का सेंसर जो कि काफ़ी तगड़ा काम कर रहा है, अभी मैंने जितना भी यूज़ किया है। नीचे आप देख सकते हैं आपको मोड का बटन देखने को मिलता है, आप मोड यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे Cosmic Byte की ब्रांडिंग और hyperion लिखा हुआ है यहाँ पे। तो गाइज ये जो एक mouse है सोलह सौ रुपये के अंडर में एक पावर पैक्ड mouse है, काफ़ी सारे फीचर्स आपको पैक्ड यहाँ पे दिए गए हैं। आरजीबी के साथ आप इसको वायरलेसली भी यूज़ कर सकते हैं, वायर्ड के साथ भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं अभी मैंने वायर लगा के रखा हुआ है। साथ ही साथ जो है आपको इसमें 10000 dpi तक का ऑप्शन देखने को मिलता है। आपको यहाँ पे देखने को मिलता है छः बटन्स, छः बटन्स भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल देखने को आपको मिलेंगे। सारे बटन्स काफ़ी ज़्यादा क्लिकी हैं, जैसे कि आपने इसके आवाज़ सुन लिया। साथ ही साथ आपको जो इसमें Cosmic Byte का सॉफ्टवेयर देखने को मिलता है वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया देखने को मिल रहा है। उसमें आप जो है DPI चेंज कर सकते हैं, सैम्पलिंग रेट चेंज कर सकते हैं, साथ ही साथ जो है अपने आरजीबी को कस्टमाइज भी कर सकते हैं। तो गाइज इतना ही था इस वीडियो में। अगर आपको ये mouse बाय करना है तो दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से जाके आप बाय कर सकते हैं। और गाइज ये जो एक बजट mouse है, ये एक बेस्ट mouse है अंडर टू थाउजेंड रुपीज़, ये मैं साफ साफ आपको बता देना चाहूँगा। तो गाइज ये mouse मेरी तरफ से रिकमेंडेड है यहाँ पे। तो गाइज इतना था इस वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो दोस्तों नीचे लाइक बटन दबाना मत भूलिएगा और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।